जम्मू कश्मीर से पहली बार गुज्जर समुदाय के नेता Gulam Ali Khatana को जो है वो राज्यसभा में जो है वो मनोनीत किया गया है। जम्मू कश्मीर से वो राज्यसभा में जो है वो जाएंगे, वहां पर जम्मू कश्मीर के किन मसले मसाइल पर वो बातचीत करेंगे और किस प्रकार अपनी जो उनका गुज्जर समाज है उसकी बेहतरी के लिए वो प्रयासरत रहेंगे, इन सभी विषयों पर चर्चा करने के लिए खुद मेरे साथ मौजूद हैं Gulam Ali Khatana साहब। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक आपको।
Thank you, शुक्रिया।
जम्मू कश्मीर से आप राज्यसभा पहुंचे हैं, मैं जानना चाहता हूं कि क्या ब्लूप्रिंट आपके जहन में है जिसे लेकर आप यहां से राज्यसभा जाएंगे?
देखिए, जम्मू कश्मीर के लोगों की जीत है, ये कश्मीर के लोगों की जीत है, जम्मू के लोगों की जीत है, हर समाज की जीत है, अंत्योदय की जीत है, आखिरी आदमी की जीत है। भारतीय जनता पार्टी के हर ईमानदार हार्डवर्कर और फल की इच्छा ना करते हुए जो कार्य कर रहा है उसकी जीत है। और सबसे बड़ी बात है, मोदी है तो मुमकिन है, सबका साथ है, सबका विश्वास है। और उन्होंने अपना वादा किया था 2013 में, जब लोगों का एक सैलाब उनका स्वागत के लिए मौलाना आज़ाद स्टेडियम में, एमएएम स्टेडियम में, उन्होंने कहा था जिन समाज को, जम्मू कश्मीर के समाज को पॉलिटिकल एम्पावर नहीं करा है, अगर हम सत्ता में आए तो हम उनको पॉलिटिकल एम्पावर करेंगे। एक के बाद एक लेजिस्लेशन आ रही है और बहुत कुछ दे, दे रहे हैं, चल रहा है।
सर, बड़ी जिम्मेवारी दी गई है आपको, क्या और किस प्रकार से जो है वो अपनी जिम्मेवारी का आप निर्वाह करेंगे और किन इश्यूज को पर्टिकुलरली जो है वो आप वहां पर रेज अप करेंगे?
देखिए, मैं साधारण कार्यकर्ता हूं भारतीय जनता पार्टी का और मेरी एक समाजी जिंदगी है। मुझे मौका मिला है कि अवेयरनेस, चेतना यात्राएं करने का, नौजवान स्टूडेंट्स को एनकरेज करना, उनको प्रोफेशनल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की कोचिंग के लिए एनकरेज करना, उनको हेल्प करना, उनके उसको उसके एम्बिशंस को बढ़ाना। आज मैं खुश हूँ कि हम जैसे एक बार चेतना यात्रा में हमें कठुआ में आ रहे थे, हमें चंदोआ एक गांव है, वहाँ हमारी एक फैमिली में हम रुके रात को, वहाँ देखा हमने कि एक बच्ची कॉलेज में पढ़ती है, तो वो उसका यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाया, फिर वो टॉप करा इधर, फिर वो इजिप्ट में गई, लंदन में गई, आज वो कंबोडिया में प्रोफेसर है, सोनिया जसरोटिया। उनका एक फादर उनके एक अमेरिकन एम्बेसी में चपरासी थे। इस तरह के अनेक कार्यकर्ता हैं, राजौरी पुंछ से हैं, जम्मू से हैं, दलित समाज से हैं, ऊंची जाति के वीकर सेक्शन के लोग हैं, ट्राइबल के हैं, कश्मीर प्रोविंस के लोग हैं, लद्दाख से, हमें मौका मिला है। लेकिन यहाँ तक पॉलिटिकल उसका विज़न का ताल्लुक है ताल्लुक है। मोदी जी हैं, मुमकिन है, उनका आँख नहीं है, उनका एक ये लेज़र वाली आँख है कि जो जो कार्यकर्ता कहीं आपको अखबार में नहीं दिख, दिखेगा, वो कार्यकर्ता काम में दिखेगा, वो देखते हैं।
अभी आप एम पी जा रहे हैं, वहाँ पर नया मसला है, पच्चीस लाख वोटर का एडिशन हुआ है, इसके अलावा वहाँ वहाँ पर और बहुत सारे इश्यूज जो है वो अपोजिशन रेकअप करेगा, तो उनसे कैसे डील करेंगे, और विशेषकर ये जो पच्चीस लाख वोटर का इशू?
देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा देश है भारत, दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है भारत का, और दुनिया के सबसे ज़्यादा हकूक़ शहरियों के अगर कहीं रिड्रेसल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में होते हैं तो उसमें जो प्रोविज़न है स्टेट का, क्योंकि हम एक यूनिटरी कम फेडरल स्ट्रक्चर का देश है, तो इसमें देश का यूनिटरी और फेडरल स्ट्रक्चर जो स्टेट का ध्यान रखते हुए जो भी लॉज एक्सटेंड होते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, क्योंकि ऑटोनोमस बॉडी है और उसके अकॉर्डिंगली होगा। लॉ यहाँ सुप्रीम है, कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, जहाँ कोई इंडिविजुअल सुप्रीम नहीं है। जो जिसका हक बनता है वो वोट बनेंगे, नए वोट बनेंगे। स्टेट का, लोगों की नेटिविटी का भी ख्याल रखा जाएगा।
सर, इन पर्टिकुलर अगर बात करें जम्मू और कश्मीर की, यहाँ के जो बेसिक इश्यूज हैं जिनमें अनएम्प्लॉयमेंट है, कुछ और भी बहुत सारे मसले हैं, तो क्या इन मसलों पर जब वहाँ पर डिबेट होगी तो आप जो है वो किस प्रकार से जो है वो इनका वहाँ पर रिप्लाई करने के लिए खुद को तैयार किए हैं, और वाकई में आपको क्या लगता है कि इन मसलों के साथ कैसे डील अप किया जाना चाहिए?
देखिए, जिन लोगों की सत्ता रही है सत्तर साल, उन्होंने एक वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए दोहरा मेयार रखा है। जम्मू कश्मीर के लोग शरीफ लोग हैं, देशवासी हैं, तरक्की, देश की तरक्की में हिस्सा लेना चाहते हैं बढ़ चढ़ के। लेकिन क्या है कि जब देश की लीडरशिप, देश का जो पॉलिटिकल मंदिर है, प्राइम मिनिस्टर ही ये स्टेटमेंट देगा, कश्मीर के लोगों का ऑटोनॉमी की बात करेगा, कभी स्काई is the limit, इस तरह के जो स्लोगन्स आए हैं, उससे लोगों में एक दोहरा जो एक्सेशन हमारा जो लोगों का जहन है वो थोड़ा कहीं ना कहीं उन्होंने डाइवर्ट करा है। जम्मू के जम्मू कश्मीर के लोग ये समझते हैं कि लैंड लॉक स्टेट है, ये भारत जैसे जिसमें डाइवर्सिटी है, मोदी जैसे सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और दुनिया को एक नेतृत्व लीडरशिप देते हुए जो प्राइम मिनिस्टर मिला है, दुनिया की पांचवी इकोनॉमी जो हमारा वो रहा है, जिसने हम पे 300 साल काबिज रहा है, उससे भी आगे बढ़ते हुए हम बढ़ रहे हैं। जम्मू कश्मीर के लोग, खासकर मोदी जी और होम मिनिस्टर साहब, बीजेपी की लीडरशिप, उनको बड़े एक सिर का ताज समझती है। हर समाज का, हर वर्ग का, छोटे से छोटे रीजन का, सब रीजन का के लोगों का, दलित हो, पिछड़ा हो, वाल्मीकि समाज एक छोटा समाज था, माइक्रो समाज था, इतने सालों से सेवा दे रहा था हमें। मतलब इतने छोटे से समाज के लिए भी एक देश का प्राइम मिनिस्टर सोचता है। एक हमारी बहन बाहर शादी कर गई तो उसको राइट नहीं था, तो इस तरह से वो खुद उन्होंने अपने प्रैक्टिकल, वो लॉन्च्ड प्राइम मिनिस्टर नहीं है और ये तरक्की की तरफ बढ़ेगा, वक्त लगेगा। अब सत्तर साल की प्रॉब्लम को नहीं सॉल्व हो सकता है। बहुत कुछ जम्मू कश्मीर को दे रहे हैं, लिया कुछ नहीं है हमने, दे रहे हैं।
आखिरी सवाल है, आपके बहुत सारे लोग गुर्जर समाज के लोग आपसे मिलने हैं, बहुत खुश हैं और बहुत उत्साहित हैं, क्या मैसेज देना चाहेंगे अपने जो आपकी कम्युनिटी के लोग हैं कि आप वहां पर पहुंचे हैं तो किस प्रकार से जो है वो आप बदलाव जो है वो अपने समाज के लिए लाने की कोशिश?
गुर्जर समाज की जीत तो है ही है, उनको सिर्फ वोट बैंक इस्तेमाल करा है सत्तर साल जो यहाँ सत्ता में रहे हैं, उन्होंने सिर्फ उनका वोट लिया है। इकोनॉमिकली, सोशली, एजुकेशन लेवल पे उनको डिस्करेज करा है और एक वोट बैंक तक उसको कम्युनिटी को रखा था। अभी वक्त आ गया है कि वो एक पॉलिटिकल एक विजडम की तरफ कम्युनिटी बढ़ेगी। कल तक अभी वो अपने नौकरी तक और इस तरह महदूद थी, तो जैसे कि नरेंद्र मोदी जी ने political rights, forest rights act, atrocities act, other legislation कभी कुछ सीटें मिली हैं, लेकिन जो हमारा, हमारी जो जिम्मेदारी बड़ी है वो ये सिर्फ गुर्जर समाज की नहीं है, ये सब समाज की वो है। उस आखिरी अंत्योदय आखिरी कार्यकर्ता की जीत है जो समाज का, समाज के लिए काम करता है भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से, जहाँ अदर सोशल अपना समाज में रहता है, वो कई बार आपको मीडिया में भी नहीं दिखेगा, वो समाज में रहता है, समाज का कार्य करते करते, फल की इच्छा ना करते करते आगे बढ़ रहा है। तो ये भी ये जिम्मेदारी है। मैं छोटा साधारण कार्यकर्ता हूँ, मुझे
जो सर जो सर नौ, नौ सीटें रिजर्व हुई हैं एसटी के लिए, आप उनके लिए अपील करेंगे अपने जो कम्युनिटी के कि आप वो सीटें जो है वो बीजेपी के लिए होनी चाहिए?
देखिए, मैं जब शुरू में आया था तो मेरे लिए बहुत मुश्किल था भारतीय जनता पार्टी में समाज को, क्योंकि प्रोपोगंडा इतना बड़ा खड़ा कर रखा था जिन लोगों ने इनको वोट के लिए इस्तेमाल करा सत्तर साल कि ये फलां पार्टी है, ये वो है। तो हम इतने काम, मैंने, मेरे मन में यही था कि जिस पार्टी का मैं कार्यकर्ता हूँ वो मेन स्ट्रीम पार्टी हो जम्मू कश्मीर की। हम उसमें कामयाब हुए। शुरू में हमें बहुत प्रॉब्लम आई, हमारा झंडा ही वो हमारे वर्कर को टॉर्चर करते थे, उन पे केसेस डलते थे, लेकिन हम इसमें आज ऊपर वाले का इतना करम है कि हमारे माध्यम से लाए हुए कार्यकर्ता कोई कैबिनेट मिनिस्टर बन गया, कोई एलजी बना, कोई कोई म्यूनसिपलिटी का चेयरमैन है, कोई डीडीसी चेयरमैन है, बहुत सारे लोग हैं बड़ी बड़ी जगहों पे जिन्होंने हमारे साथ काम करा है यहाँ स्टेट में। तो हमने कभी फल की इच्छा करी नहीं। अब ये एक और ज़िम्मेदारी बनी है। पहले मैं लीडर था, अब मैं अब कार्यकर्ता बन गया हूँ, फिर ज़िम्मेदारी बढ़ गई है और करेंगे और हम नेक नीति से निभाते हैं, करेंगे। अगर पार्टी ने ट्रस्ट करा है, मोदी जी ने ट्रस्ट करा है, हमारे सोशल काम को सराहा है, सामाजिक कार्यों को कार्यों को, तो हम जो ज़िम्मेदारी होगी देश के लिए, स्टेट के लिए, लोगों के लिए, हम डे नाइट हाजिर होंगे। Thank you.
तो बिल्कुल इन्होंने ये कहा है कि जो इन्हें जिम्मेवारी दी गई है ये उसे पूरी ईमानदारी के साथ उसका निर्वाह करेंगे। और जो इनका यह बयान है कि मोदी है तो मुमकिन है, यानी कि एक छोटा कार्यकर्ता भी जो है वो कहीं ना कहीं बड़े जो नेता है उनकी नज़र में होता है और जिस लायक, जिस काबिल वो होता है वो जिम्मेवारी उसे दी जाती है। तो उम्मीद यही करेंगे कि इनकी आवाज़ जो है वो राज्यसभा में बड़े ज़ोर शोर से गूंजे और जम्मू कश्मीर के हर एक मसले मसाइल का जो हल है वो ये लेकर आए। आप देखते रहिए Jammu Links News. नमस्कार।